दोस्तों, Toyota Innova का कंपनी ने हाल ही में लॉन्च की है और इसकी बिक्री जनवरी से की जाएगी। आपको बता दें कि अब खबर ये आ रही है कि 2023 में Toyota Innova को इलेक्ट्रिक वेरिएंट में पेश की जाएगी। 2023 ऑटो एक्सपो में Toyota Innova इलेक्ट्रिक वेरिएंट को कंपनी पेश कर सकती है। ये गाड़ी सेवन सीटर वेरिएंट में पहले इलेक्ट्रिक कार होने वाली है। इससे पहले टाटा और महिंद्रा भी अपनी इलेक्ट्रिक गाड़ी को भारतीय बाजार में बेच रही है, जिसे अच्छा रिस्पॉन्स मिल रहा है। उसी को देखते हुए टाटा ने अपने पहले electric car Toyota Innova electric को 2023 में लॉन्च कर सकती है। ये गाड़ी देखने में काफी स्पोर्टी और शानदार लुक में नजर आ रही है। ये गाड़ी ऑफिसर की पहली पसंद और ऑटोमोबाइल सेक्टर की शान कही जाने वाली innova अब इलेक्ट्रिक अवतार में लॉन्च के लिए पूरी तरीके से तैयार है। इसकी फीचर्स और रेंज इतनी शानदार है कि आप भी कहेंगे गाड़ी हो तो ऐसी। ये गाड़ी दिलों पर राज करने वाली Toyota Innova इलेक्ट्रिक अवतार में पूरी तरीके से लॉन्च के लिए तैयार। इसे टेस्टिंग के दौरान भारतीय सड़कों पर देखा गया है। innova में कुछ ऐसे फीचर्स को लॉन्च किया गया है जो देखने में काफी बढ़िया और शानदार लग रही है। लंबे समय से एक अच्छी इलेक्ट्रिक कार लेने का प्लान कर रहे लोगों के लिए एक अच्छी खबर निकल कर आ रही है। आपको बता दें कि टोयोटा ने हाल ही में इंडोनेशिया में नई इनोवा जेनिक्स को लॉन्च किया। इसी मॉडल को कुछ बदलाव के साथ भारत में इनोवा क्रिस्टा नाम से पेश किया गया है, जिसे जनवरी 2023 में बिक्री के लिए उपलब्ध कराया जाएगा। लेकिन इस बार टोयोटा इनोवा एमपीवी के इलेक्ट्रिक वर्जन को टेस्टिंग के दौरान देखा गया है। कंपनी अब अपनी popular MPV car electric version में पेश करने का योजना पर काम कर रही है। Toyota Innova को भारतीय सड़कों पर टेस्टिंग के वक्त दिखा गया, जिसे देखने में काफी बढ़िया और शानदार लुक में नजर आ रही थी। अगर बात करें इस गाड़ी की डिजाइन की तो इसकी बॉडी सेल क्रिस्टा के समान है। फ्रंट से देखने पर एक ब्लैक आउट ग्रिल और एक नया रीडिजाइन किया गया फ्रंट बम्पर दिखाई दे रहा है, जो काफी शानदार देखने में लग रही है। वही पीछे की ओर इस गाड़ी में टोयोटा की शानदार क्रोम बैजिंग के साथ बेहतरीन एल शेप्ड एलईडी टेललैंप नजर आ रही है। वही बात करें Toyota Innova के इंटीरियर की तो मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक innova electric का इंटीरियर आईसीआई वर्जन जैसा है। वही कार में ब्लू ग्राफिक्स के साथ एक एनालॉग इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर मिलता है। इसके अलावा इसमें आपको इंफॉर्मेंट टच स्क्रीन सिस्टम 8 इंच का शानदार टच स्क्रीन देखने को मिलता है। स्क्रीन में battery level, O R V M range और करंट पावर आउटपुट जैसी महत्वपूर्ण जानकारी आपको डिस्प्ले में देखने को मिल जाती है। वही टोयोटा में कभी भी innova ev connected से तकनीकी विवरण का खुलासा नहीं करती है, इसलिए इलेक्ट्रिक मोटर क्षमता, बैटरी क्षमता और अधिकतम रेंज आउटपुट की सूचना अभी सामने नहीं आ पाई है। लेकिन जानकारों के मुताबिक ऐसी जानकारी मिल रही है कि इस गाड़ी का रेंज 400 से 500 किलोमीटर तक की जा सकती है। वही बात करें Toyota Innova Crysta electric variant के प्राइस की तो इस गाड़ी का प्राइस 25 लाख रुपए से लेकर के पैंतीस लाख रुपए के बीच तक जा सकती है। ये गाड़ी अपने आप में भारतीयों की पहली पसंद और नया मॉडल के मुताबिक काफ़ी पसंद की जाने वाली है, जो कि भारतीय मार्केट में तहलका मचा देगी। दोस्तों, अगर आप भी new generation Toyota Innova electric variant को पसंद करते तो इस वीडियो को अभी से एक लाइक कर दीजिएगा, साथ में जितना हो सके आम आदमी तक शेयर कीजिएगा और हमारे यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो दोस्तों मिलते हैं इसी के साथ नए वीडियो के साथ, तब तक दीजिएगा हमें इजाज़त, तब तक के लिए थैंक यू, जय हिंद।